नमस्कार, लाइव हिंदुस्तान पर आपका स्वागत है। निर्भया की कहानी आज किसी परिचय की मोहताज नहीं है। घर घर में सबको पता है कि 16 दिसंबर 2012 को निर्भया के साथ क्या हुआ था। पर हम बात आज उस रात की नहीं करेंगे, उस घटना की नहीं करेंगे। हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर तारीख पर तारीख क्यों इस केस में आए, क्यों निर्भया के गुनहगारों को अभी तक फांसी नहीं मिल पाई है। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं निर्भया के पेरेंट्स के वकील सीमा कुशवाहा जी। सीमा जी, ये सवाल उठता है कि छः साल पहले दिल्ली की अदालत ने चारों दोषियों को, इस केस में मूल रूप से छः दोषी थे, एक ने खुदकुशी कर ली और एक नाबालिग था, तो बाकी बचे चारों दोषियों को दिल्ली की अदालत ने छः साल पहले फांसी की सज़ा सुना दी थी।
जी।
उसके बाद Supreme court की भी बात करें तो 2014 से भी Supreme court की, की तरफ से उस सज़ा पर मुहर लग गई थी। पर ऐसा क्या हुआ कि पाँच साल से यह मामला कोर्ट और कानूनी दांव-पेच में उलझा रहा है?
देखिए सर, एक्चुअली इसके लिए मैं सबसे पहले रिस्पॉन्सिबल ठहराना चाहूँगी हमारा जो जुडिशियल और ओवरऑल जो हमारा सिस्टम है देश का। अगर हम बात करें निर्भया केस की, जैसे आपने बताया कि छः साल पहले ही, छः साल पहले सर जो साकेत डिस्ट्रिक्ट कोर्ट था वहाँ से इनको डेथ सेंटेंस से अवॉर्डेड किया, वो फास्ट ट्रैक कोर्ट हुआ, नौ महीने के अंदर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से इनको सज़ा सुनाई गई। हाई कोर्ट ने कंफर्म किया, वो चौदह में किया। उसके बाद चौदह के बाद जब तीन मार्च 2014 को जब हाई कोर्ट ने कंफर्म किया, उसके बाद ये केस करीब ढाई साल तक Supreme court में पेंडिंग रहा। तो अब ये क्वेश्चन उठता है कि फास्ट ट्रैक होने के बावजूद भी ये ढाई साल Supreme court में क्यों पेंडिंग रहता है। मैं इस केस में लिस्टिंग के लिए जाती रहती हूँ और मैं बताऊंगी सर कि Supreme court में केस को लिस्टिंग कराना एक बहुत बड़ा इशू है। आप केस फाइल कर दीजिए, केस चार चार पाँच पाँच साल के अंतराल में लिस्टिंग होते हैं, तो हम कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि किसी को बहुत जल्दी न्याय मिलेगा। और वैसा ही निर्भया केस में भी हुआ। यहाँ पर बीच में कि इनिशिएटिव किसको लेना चाहिए था, तो ये दिल्ली सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि जब ये केस Supreme court में पहुंचा तो इनको इमीडिएटली लिस्टिंग कराना चाहिए, बट ऐसा नहीं हुआ। एज ए प्राइवेट काउंसिल हमने वहाँ पर Supreme court जाना शुरू किया, लिस्टिंग में मुझे एक साल लगा। उसके बाद जब वहाँ हियरिंग स्टार्ट हुई तो पाँच मई 2017 को इन चारों कन्विक्टेड को डेथ सेंटेंस से वहाँ पर कंफर्म इनका रखा जाता है और इनकी एसएलबी पिटीशन डिसमिस होती है। उसके बाद ये रिव्यू में मैटर जाता है। अगर रिव्यू पिटीशन की बात करें सर तो उसका सिर्फ थर्टी डेज टाइम है आपको रिव्यू फाइल करने का लिए, और एसएलपी का नाइन्टी डेज है। एसएलपी जो Supreme court में फाइल हुआ था सर, उसमें समझ लीजिए मैंने बताया आपको कि ढाई साल लगा, जबकि वो नब्बे दिन के बाद वो हियरिंग हो जानी चाहिए थी।
जब रिव्यू का थर्टी डेज़ का टाइम है तो रिव्यू इनका तीन महीने के बाद फ़ाइल हो रहा है। उसके बाद रिव्यू पिटीशन इनका जब डिसमिस होता है, वो 9 जुलाई 2018 को जजमेंट आता है। उसके बाद स्टेट फिर साइलेंट है। स्टेट की क्लियर यहाँ नेग्लिजेंसी दिख रही है कि जब इन चारों कन्विक्टेड की कहीं कोई पिटीशन पेंडिंग नहीं है, इनको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को अप्रोच करना चाहिए था एज पर रूल कि अब ये चारों कन्विक्टेड हैं। जो माननीय सर्वोच्च न्यायालय है उन्होंने इनके डेथ सेंटेंस को रिव्यू में अपहोल्ड रखा तो इनका एग्जीक्यूशन कर दिया जाए, लेकिन कोई पिटीशन कहीं मूव नहीं होती है। फिर again as a private counsel हम पटियाला हाउस कोर्ट जाते हैं और स्टेट को रिक्वेस्ट करते हैं कि ये पिटीशन मूव कीजिए। छः महीने के बाद सर, Supreme court से वर्डिक्ट आने के बाद।
नहीं सीमा, लेकिन एक सवाल ये उठता है कि <clears throat> जब फाइनली फैसला भी एज ए प्राइवेट काउंसिल आपके इंटरवेंशन के बाद ही आया है, तो ये आप लोगों ने भी Supreme court से आ, मतलब कोई केस पेंडिंग या कोई रिव्यू पेंडिंग नहीं होने के बाद भी आप लोग भी डेढ़ दो साल वेट क्यों करते रहे?
जी। सर मैं तो मुझे लिस्टिंग कराने में ही एक साल लगा। जब ये लिस्टिंग हुआ, जब लिस्टिंग का मतलब सर ये होता है कि केस आपने Supreme court में फाइल किया, जब तक वो लिस्ट नहीं होगा तब तक वो हियरिंग पर नहीं लगेगा। तो वहाँ तो स्टेट एकदम साइलेंट था। हम बार बार इनिशिएटिव ले रहे थे कि क्यों नहीं है निर्भया केस जब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से फास्ट ट्रैक हुआ, हाई कोर्ट से फास्ट ट्रैक हुआ, तो Supreme court क्यों इसकी लिस्टिंग नहीं कर रहा है। तो वहाँ पर ये कहना है कि जो केसेज निर्भया के केस से पहले फाइल हुए हैं पहले उनका नंबर आएगा, उसके बाद निर्भया केस का आएगा। तो हमने अर्जेंट पिटीशन भी मूव की, तब जा कर के एक साल बाद लिस्टिंग हुआ। और एक और चीज़ मैं कहूँगी कि सर जो क्राइम स्टेट के अगेंस्ट होते हैं, जैसे निर्भया केस भी, उस स्टेट के बिना हम नहीं कुछ कर सकते थे, इसलिए और डिले हुआ।
हाँ, उसमें स्टेट, हाँ।
जी।
नहीं, अब एक सवाल जो सबके मन में आ रहा है कि चारों की दया याचिका खारिज हो चुकी है, क्यूरेटिव पिटीशन खारिज खारिज हो चुके हैं, पर जो इन चारों के वकील थे एपी सिंह, वो कह रहे थे कि कुछ है अभी हमारे पास कुछ विकल्प बचे हैं।
जी। जी। जी।
तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या कोई विकल्प अब भी बचा है, देश को अब भी इंतजार करना पड़ेगा, या इनके सारे कानूनी विकल्प खत्म हो गए हैं?
सर इनके एज पर लॉ जैसे कहा जाता है कि जो डेथ रो कन्विक्टेड होते हैं उनको ड्यू प्रोसेस लॉ के थ्रू सुना जाता है। जो उनका लास्ट सबसे रेमेडी होता है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के यहाँ मर्सी पिटीशन होता है। वहाँ तक इन सबके राइट पूरी तरीके से एग्जॉस्ट कर चुके हैं। लेकिन 2014 में शत्रुघ्न चौहान की एक गाइडलाइन आती है, उसमें ये है कि अगर जो एस एल पे जो ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अगर मर्सी पिटीशन रिजेक्ट कर देते हैं तो उसके बाद भी आप उसको चैलेंज कर सकते हैं, माननीय चैलेंज कर सकते हैं माननीय सर्वोच्च न्यायालय में।
मर्सी पिटीशन को चैलेंज कर सकते
लेकिन वो चैलेंज जब आप करेंगे तो वो डेट जो एग्जीक्यूशन की फिक्स की गई है उसके लिए वो पोस्टपोन का ग्राउंड नहीं होता है। इसका मतलब क्लियर है कि जो 20 मार्च सुबह साढ़े पाँच बजे इनकी हैंगिंग होनी है, वो कन्फर्म है। लेकिन इस बीच में अगर ये जुडिशियल रिव्यू के लिए जाते हैं चैलेंज करने मर्सी, तो उसमें इनको इन केस रिलीफ मिल जाए। वैसे अभी तक दो कन्विक्टेड जा चुके हैं, उनको नहीं मिला, तो इन दोनों को भी नहीं मिलेगा और इनको इस पीरियड के बीच में ही जाना ये कंपल्सन है।
रिलीफ नहीं मिला।
नहीं मिलेगा तो फिर ये पोस्टपोन नहीं होगा। तो जो लीगल राइट थे वो सारे एग्जॉस्ट कर चुके हैं सर।
नहीं, लेकिन अभी मैं थोड़ी देर पहले ही एक खबर आई है कि <clears throat> मुकेश जो है, एक जो दोषी मुकेश हैं, उन्होंने कहा है कि आ, मतलब मुझे गलत, मुझे पुराने वकील ने मुझे गलत जानकारी दी थी, तो मैं क्यूरेटिव पिटीशन मूव करूंगा।
जी।
कोई नए लॉयर हैं एम एल शर्मा, शायद मैं अगर मैं नाम गलत नहीं कर रहा।
यस यस मुझे पता है। जी जी जी।
हाँ, तो ये क्या नया इसमें टर्न आ गया?
देखिए सर, ये टर्न कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ हमारे पैतरेबाजी है, ये ड्यू प्रोसेस लॉ का पार्ट नहीं है। जब सारी प्रोसीडिंग्स एंड हो चुकी है, मर्सी पिटीशन भी रिजेक्ट हो चुकी है, मुकेश सिंह वो कन्विक्टेड है इनमें से, जिसका सबसे पहले मर्सी रिजेक्ट हुआ, उसके बाद जुडिशियल रिव्यू में भी गए। और एक और बात मैं आपको बताती हूँ सर, जुडिशियल रिव्यू में जब Supreme court में मुकेश सिंह की हियरिंग हुई तो पटना हाई कोर्ट की retired chief justice Patna high court की अंजना प्रकाश जी, उन्होंने इनके तरफ से आर्गूमेंट रखा है। तो ये कैसे कह सकते हैं कि ठीक से पैरवी नहीं हुई या मुकेश सिंह का मैं वकील अब बनना चाहता हूँ, ये सारे एलिगेशन बेबुनियाद हैं, इनका कोई मीनिंग नहीं है। ये सब लोग अब मीडिया हाइप लेने के लिए कि हाँ उसके साथ मतलब आ, मतलब डिस्क्रिमिनेशन हुआ, ठीक से नहीं सुना गया, ये इनरेलेवेंट बातें हैं जिसका इस केस पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा सर।
एक बात बहुत ये भी उठी इस केस में कि कोर्ट ट्रायल से ज़्यादा दोषियों का मीडिया ट्रायल हुआ, तो इस तर्क से आप कहाँ तक समझ?
नहीं देखिए सर, मेरा मानना है ये मीडिया ट्रायल नहीं है। आज आप अगर हमसे यहाँ पर बात कर रहे हैं सर इस प्लेटफॉर्म पे, तो आप हमसे लीगल चीज़ों के पर बात कर रहे हैं, या जितना भी मीडिया आया, अगर मीडिया ट्रायल होता सर तो इस केस को फिर सेवन ईयर क्यों लग गया? इसका मतलब मीडिया ट्रायल नहीं था। मीडिया में ये केस इसलिए हाईलाइट हुआ क्योंकि निर्भया के साथ हमारे देश की राजधानी में साढ़े आठ बजे इतना हीनियस क्राइम हुआ था, तो उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था? जब देश की राजधानी में साढ़े आठ बजे आपकी देश की बेटी सुरक्षित नहीं है, तो पूरे देश में जो रूरल एरियाज में बेटियां रह रही हैं, जिन तक मीडिया नहीं पहुंच पाता, उनकी आवाज़ कौन बनेगा? तो निश्चित रूप से मीडिया को तो ये केस उठाना ही था और ये सारे फैक्ट रखने ही थे। और एक और बात कहूँगी सर कि जो भी हमारे सिस्टम की जो खामियां हैं वो भी उजागर आई हैं। अगर मीडिया बात नहीं करती तो ये भी नहीं पता होता कि एक केस में एक से ज़्यादा कन्विक्टेड हैं तो वो लॉ का कैसे मैनिपुलेशन करते हैं, वो भी तो चीज़ें सामने आई। लेकिन मीडिया ट्रायल कहना बिल्कुल गलत है, कहीं से कोई मीडिया ट्रायल नहीं हुआ है सर।
नहीं तो ये तो लॉ की स्थापित परंपरा थी कि एक केस में अगर एक से ज़्यादा आरोपी हैं, फांसी सबको एक साथ होगी, चौदह दिन मतलब डेथ वारंट से चौदह दिन का अंतराल पे फांसी होगी, तो फिर आप लोग उसमें स्पेशल ट्रीटमेंट क्यों चाह रहे हैं?
देखिए सर, हम मैं बताऊं यहाँ पर जो दिल्ली जेल मैनुअल में जो बदलाव किया गया, ये एक लीगल पॉइंट है कि 1982 का हरिवंश का Supreme court का वर्डिक्ट है, उसमें ये है प्रोविजन कि एक केस में एक से ज़्यादा कन्विक्टेड हैं, सेम एफआईआर है, उन सबको एक साथ हैंग किया जाएगा। लेकिन ये जब हैंगिंग होगी, एग्जीक्यूशन होगा, तो जो Supreme court में एसएलपी के बाद का प्रोसेस है, उसके बाद इन सबको एक साथ साइमल्टेनियसली हैंगिंग का प्रोविजन था। लेकिन जब एसएलपी डिसमिस हो जाती है, उसके बाद रिव्यू पिटीशन में सर चारों कन्विक्टेड में से किसी का अलग अलग ग्राउंड हो सकता था। मर्सी पिटीशन में भी अलग ग्राउंड पर जाते, जैसे इसने विनय शर्मा के लिए जो एपी सिंह उनके वकील हैं, उन्होंने इस ग्राउंड को उठाया कि उसकी मेंटल इलनेस है, जबकि वो था नहीं। मुकेश का कुछ और ग्राउंड था, पवन का कुछ और ग्राउंड था, तो ये ग्राउंड डिफरेंट हो गए। तो जब डिफरेंट ग्राउंड पे इन कन्विक्टेड को अगर इन केस कम्यूट किया जाएगा तो फिर इन चारों को उसमें क्यों बेनिफिट मिलेगा? इसका मतलब ये है कि अगर एक कन्विक्टेड का पूरा राइट एग्जॉस्ट कर चुका है तो फिर उसको क्यों ना हैंग कर दिया जाए, तीनों कन्विक्टेड के लिए वो क्यों उसको वेट किया जाए? ये एक लीगल क्वेश्चन है सर। और जिस तरीके से आपने देखा कि इसमें क्या है, जब फर्स्ट टाइम सेवेंथ ऑफ जनवरी को एग्जीक्यूशन का वारंट इशू होता है, कोर्ट इनको चौदह दिन का टाइम देता है कि जो भी आपके पास रेमेडी है उसको अवेल कर लीजिए।
आप अवेल कीजिए,
लेकिन ये क्या करते हैं, जब 22 जनवरी आने वाला होता है उसके दो दिन पहले एक पिटीशन मूव करते हैं और उसको पेंडिंग का ग्राउंड बताते हैं। तो पेंडिंग का जैसे ही ग्राउंड बताते हैं वो एग्जीक्यूशन की डेट पोस्टपोन हो जाती है। फिर अगेन प्रोसीजर है कि चौदह दिन का टाइम दिया जाएगा, फिर चौदह दिन का टाइम दिया जाता है, फिर दूसरा कन्विक्टेड तेरहवें दिन पिटीशन मूव करता है, फिर पेंडिंग का ग्राउंड बताता है। अब सर सोचने वाली बात यहाँ है कि जो कानून है वो हमारा एक मालाफाइड इंटेंशन के लिए नहीं है, बोनाफाइड कि आप अगर वाकई में इनोसेंट हैं तो आप कोर्ट के पास आइए, कोर्ट आपको रिलीफ देगा। लेकिन आप लॉ को मैनिपुलेट कर रहे हैं। जिन कन्विक्टेड को डेथ सेंटेंस से अवॉर्डेड किया गया, ह्यूमन नेचर क्या है कि किसी को फांसी की सज़ा सुना दी गई, वो इमीडिएटली कोशिश करेगा कि जितने उसके राइट है उसका यूज कर ले, जिंदगी बचाए।
इस्तेमाल करके अपनी ज़िंदगी बचाएं।
लेकिन ये डिले कर रहे हैं और डिले सर ये इसलिए कर रहे थे क्योंकि इनको पता है कि हम जितना इस मैटर को डिले कर लेंगे उतना ही मेरे फेवर में होगा। और ये फेवर में इनके लिए इसलिए हो जाता फ्यूचर में अगर एग्जीक्यूशन की डेट फिक्स नहीं होती, क्योंकि मान
नहीं, लेकिन ये ये सवाल मैं समझा नहीं कि डिले करने से इनके फेवर में कैसे होगा।
मैं वही बात सर आपको बताना चाहती हूँ कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने ऐसे पंद्रह केसेस हैं जिसमें डिले के ग्राउंड पे कि जो केस बारह, तेरह, पंद्रह, सोलह साल तक पेंडिंग रहे हैं, एग्जीक्यूशन नहीं उनका हुआ, तो नहीं हुआ तो उसको उन्होंने डिले का ग्राउंड बनाया और कम्यूट करवा लिया।
फांसी का एग्जीक्यूशन नहीं हुआ।
तो वही इनका इंटेंशन था बेसिकली, जिसमें ये सर फेल हो गए हैं। लेकिन फिर भी इन्होंने जो लास्ट टू मंथ से जिस तरीके से लॉ को मैनिपुलेट किया है, वो मैनिपुलेशन ही है सर।
हाँ, वो साफ दिख रहा है कि सात जनवरी से अभी तक जो चल रहा है वो एक सातिराना मैनिपुलेशन है।
ठीक है जी, बिल्कुल, वो सातिराना, लेकिन वो भी सर कब तक चलेगा? लॉ कहीं ना कहीं तो विक्टिम के लिए भी है। तो एट लीस्ट जब चारों कन्विक्टेड के एक टाइम ये आ गया कि सारे राइट एग्जॉस्ट हो गए हैं, तो अब वो डेट है जो 20 मार्च, जिन जिस डेट में इन चारों कन्विक्टेड को हैंग किया जाएगा।
सीमा जी, एक सवाल बार बार ये भी उठता है, एक मीडिया कर्मी के तौर पे हम लोग भी कई बार न्यूज रूम में चर्चा करते हैं कि आखिर सात साल से ये लोग केस लड़ रहे हैं। बताया जाता था कि ये जो चारों अभियुक्त हैं इनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। फिर हम देखते हैं कि इंदिरा जयसिंह जैसी नामी वकील भी इनके बचाव में आती हैं। तो आपको लगता है कि इनके पीछे कोई एक लॉबी, वकीलों की ही एक कोई लॉबी है जो लोग फांसी की सजा के विरोध में है?
देखिए सर, अ, मैं ये तो नहीं कह सकती कि अ, एक वकीलों की लॉबी है, लेकिन इतना मैं ज़रूर जानती हूँ कि इस केस में अभी तक जब मुकेश सिंह के जब तक सारे राइट एग्जॉस्ट नहीं कर गए, तो वृंदा ग्रोवर जी इसमें उसकी लॉयर थी। पटियाला हाउस कोर्ट में जब भी हियरिंग हुई तो वृंदा ग्रोवर जी को सभी लोग जानते हैं, अच्छी लॉयर हैं। Supreme court में जब इसके जुडिशियल रिव्यू को इसमें हियरिंग थी, जब मर्सी पिटीशन रिजेक्ट हुई, उसको चैलेंज किया, तो पटना हाई कोर्ट की जो रिटायर्ड चीफ जस्टिस हैं अंजना प्रकाश जी, उन्होंने प्रेजेंट किया। तो फिनेंशियली सपोर्ट की नहीं मुझे, लेकिन लग रहा है कि एक आइडियोलॉजिकली सपोर्ट तो इन लोगों को मिला है कहीं ना कहीं से। तो वो सर मेन वही होता है कि इनकी पैरवी अच्छा लॉयर कर दे, तो वो तो हुआ ही है मुकेश के लिए, इसमें पटियाला हाउस कोर्ट में भी हुआ, माननीय सर्वोच्च न्यायालय में भी हुआ, इवन की इलाहाबाद सॉरी दिल्ली हाई कोर्ट में भी जो जॉन का रबेका जॉन जो हैं, वो भी Supreme court की सीनियर लॉयर हैं, वो भी मुकेश सिंह की तरफ से खड़ी हुई थी। तो जो भी अच्छे नामी लॉयर हैं वो इनको मिले हैं। जी
हाँ, मतलब यही मेरा सवाल था कि इतने नामी वकील ये मतलब इनके तरफ से रिप्रेजेंट कर रहे हैं कोर्ट में, तो मतलब वही मैं पूछ जानना चाहता तो इसके पीछे
जी। नहीं तो वो मैं सर मैंने कहा ना कि हो, देखिए वो आइडियोलॉजिकल सपोर्ट वो निश्चित रूप से कि जब वो डेथ सेंटेंस के अगेंस्ट हैं तो आई थिंक मुझे लग रहा है कि उनके लिए वो आ, पैसा जो है कि फीस वगैरह नहीं मैटर करेगी, तो वो तो आइडियोलॉजिकली भी खड़े होंगे।
ठीक है।
तो ये मे बी कि शायद ये एक रीजन रहा हो, लेकिन हाँ इनको प्रॉपर तरीके से और वो भी इंडिया के टॉप लॉयर मिले हैं। जी
आप शुरू से इस केस से जुड़ी रही हैं?
जी, मैं 2014 से इस केस से जुड़ी हूँ।
तो करीब छः साल से आप इस केस से जुड़ी हैं।
जी जी।
कई कभी ऐसा क्षण आया जब आपको खुद अंदर से लगा कि अब नहीं हो पाएगा, दोषियों को सजा नहीं दिलवा पाएंगे, खुद को अपने अंदर कमजोर पाया हो, कोई ऐसा क्षण?
मुझे सर कभी भी नहीं लगा।
एक तो मैं आपको पहली बात बताऊं सर कि जो बेटी निर्भया जिसके साथ इतनी बर्बरता हुई थी, वो मेरे देश की ही बेटी थी और इस देश का मैं भी एक हिस्सा हूँ, मैं भी एक बेटी हूँ। और और भी जो बेटियां हैं निर्भया जैसी जिनके साथ ये हीनियस क्राइम हो चुके हैं, तो अंदर में एक गुस्सा है और वो गुस्सा ऐसा नहीं है कि हम अपने देश को पसंद नहीं कर रहे हैं या देश की संस्कृति कल्चर को पसंद नहीं करते। गुस्सा वो है कि हम लड़कियों का स्पेस है कहाँ इस देश में। देश की राजधानी में साढ़े आठ बजे एक लड़की को इतना डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है और उसके बावजूद भी सात साल तक उसको न्याय नहीं मिलता। तो बीच में मुझे पता है कई एक ऐसे हर्डल आए, लेकिन उन सब वो सब डगमगा नहीं पाए, क्योंकि जो निर्भया थी उसका जो दर्द था, वो लड़की 16 दिसंबर को उसके साथ इतना हीनियस क्राइम होता है, सबको पता है कि कितनी बर्बरता की गई, प्राइवेट पार्ट में उसको रॉड डाल करके डिस्ट्रॉय किया गया, लेकिन उस लड़की का अपनी माँ से कहना था कि मैं जीना चाहती हूँ, और उसने चौदह दिन तक, हालांकि वो पच्चीस दिसंबर था जिस दिन उन्होंने अपनी आंखें आखिरी बार बंद की, कभी नहीं खोली, लेकिन 29 दिसंबर को ऑफिशियली डिक्लेयर किया गया।
उनको मृत घोषित किया गया सिंगापुर में।
अगर वो लड़की जीने के लिए इतनी फाइट कर सकती है तो हम लोग तो जिंदा हैं, तो हम क्यों हारें। वो आखिरी सांस तक लड़ती रही। तो मैंने भी ये प्रतिज्ञा कर रखी थी कि जब तक निर्भया के दोषियों को हम पनिश नहीं करवा लेंगे, हम किसी भी हाल में नहीं बैठेंगे। और सर वो डेट आ गई है 20 मार्च, और इसमें भी अगर बीच में मुझे लगता है कहीं कोई अब हर्डल नहीं है, अगर एक भी हर्डल आया तो मैं किसी भी हद तक जा कर के निर्भया को न्याय दिला करके रहूंगी, क्योंकि ये हमारे देश की बेटियों के अस्तित्व का सवाल है। सब साइलेंट हैं, सात साल में लोग भूल जाते हैं, हम रिएक्ट करते हैं जैसी घटना हुई। सर सोचने वाली बात है, प्रधानमंत्री ट्वीट कर रहे हैं, देश के मुख्यमंत्री ट्वीट कर रहे हैं, पूरे देश में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, उसके बाद सात साल क्यों लगा इस मैटर को? तो ये सारे क्वेश्चन ऐसे हैं। और देश की जो और बेटियां वेट कर रही हैं जिसके त-, जिसके साथ निर्भया जैसा हीनियस क्राइम हुआ, उनके लिए कौन बात करेगा? किसी दिन सीमा को भी टारगेट बनाया जा सकता है ना। दिल्ली की राजधानी में आज मैं रहती हूँ सर, एडवोकेट हूँ, लेकिन देश का कोई भी सर्वोच्च पद पे बैठा एक व्यक्ति, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो, चीफ मिनिस्टर हो, उपराष्ट्रपति हो, हमें ये वादा नहीं कर सकते हैं कि हम आपको गारंटी दे रहे हैं कि आप हमारे देश में 24 आवर्स दिन रात करके घूम सकते हो और सुरक्षित हो। जब आप ये वादा नहीं करोगे तो हम बेटियों को तो इतना एग्रेसिवली आगे आकर के वर्क करना पड़ेगा, और हैंगिंग तो उनको हैंगिंग तो सर करना ही पड़ेगा सिस्टम को।
सीमा, एक चूंकि आप लंबे समय से इस केस से जुड़ी रही हैं, तो आपको और इस दौरान आपने इस तरह के दूसरे केसेस भी देखे होंगे जिसमें लड़कियों के साथ दुष्कर्म हुआ होगा, तो आपको आ, मतलब इसमें आपको पुलिस, समाज सबसे आपने डील किया होगा, आपको उनके नज़रिए में कोई बदलाव होता दिख रहा है?
जी। जी।
इस तरह जब हम इस तरह के केसों को इतनी संवेदनशीलता से आगे ले जाते हैं तो क्या पुलिस, समाज, कानून का नज़रिया भी कुछ बदल रहा है?
बिल्कुल सर देखिए, इस बात से हम नहीं डिनाई कर सकते हैं कि नज़रिया नहीं बदला है, निश्चित रूप से नज़रिया बदला है, लेकिन जिस स्पीड पर और जिस तरीके से हमारी जो फीमेल हैं वो एम्पावर्ड होकर के बाहर आ रही हैं, उस तरीके का जो चेंज आना चाहिए था वो नहीं आ रहा है। क्योंकि जब भी कोई लड़की अगर फाइट कर रही है वो आगे आने के लिए, तो उसके लिए डबल चैलेंज खड़ा हो जा रहा है। क्योंकि एक जो पैट्रियट की सिस्टम है तो उसको लगता है पैट्रियट की सिस्टम को कि ये हमारी सत्ता को चैलेंज कर रही है, तो उसके लिए और भी बैरियर बन जाते हैं। आप देखेंगे कि ये एक जनरल बना हुआ है फिनोमेना ही कहेंगे कि जो गर्ल्स ज़्यादा पढ़ जाती हैं तो जो डाइवोर्स केस होते हैं तो सेपरेशन के लिए वो रिस्पॉन्सिबल हैं। तो जो माइंड सेट कहेंगे कि जो हमारे पार्टनर्स के रूप में हैं, चाहे वो हमारे ब्रदर हों, हमारे फादर हों, हमारे हस्बैंड हों, दोस्त हों, वो उन लोगों का माइंड उस रूप में बदल नहीं पा रहा। वो इतना अभी प्रोग्रेसिव नहीं हो पा रहे हैं कि आगे बढ़ती हुई फीमेल के को वो उतना एक्सेप्टेंस उनके अंदर आई हो कि वो एक्सेप्ट कर लें। और इसका जीता जागता उदाहरण सर मैं आपको बता रही हूँ, अभी करीब 15-20 दिन पहले माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने स्थायी कमीशन में महिलाओं को जगह देने के लिए ऑर्डर पास कर दिया है कि स्थायी कमीशन में अब महिलाएं भी रहेंगी डिफेंस में। उसमें केंद्र सरकार तरफ से आर्गुमेंट ये रखा गया था कि अभी तक महिलाओं को स्थायी कमीशन इसलिए नहीं दिया गया क्योंकि महिलाएं जब कमांड करती हैं, सावधान, विश्राम, दाएं मोड़, बाएं मोड़, ये सब कमांडिंग जो है वो पुरुषों को पसंद नहीं है, मेल पुरुषों को पसंद नहीं है। तो ये कितना बड़ा क्वेश्चन है कि क्यों पसंद नहीं है। जब देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी अमेरिका को आंख दिखा सकती हैं, बांग्लादेश के दो टुक, पाकिस्तान के दो टुकड़े करके एक अलग देश बना सकती हैं, वो भी तो एक महिला थी।
नहीं, और कोई भी पुरुष पहला कमांड एक महिला से ही लेता है, अपनी माँ से ही लेता है।
एग्जैक्टली, जो माँ घर में रख करके उसको इस दुनिया में ला रही है, उसकी कमांडिंग से आपका ईगो क्यों हर्ट कर रहा है? आप अपने आप को क्यों नीचा देखना चाहती है? ये तो आपकी सोच है। जब हम कंधे से कंधा मिलाकर चलने को तैयार हैं तो चाहे वो सिर्फ परिवार हो एक, चाहे वो समाज हो, चाहे देश हो, अगर इक्वल लेवल पे फीमेल को आप फ्रीडम देंगे, उसका रिस्पेक्ट करेंगे, उसको भी सेफ्टी मिलेगी, अपॉर्चुनिटी मिलेगी, तो वो परिवार भी आगे बढ़ेगा, समाज भी और देश भी आगे बढ़ेगा। तो हमारी सोच ये परिवर्तित हुई है कि नहीं, बेटी है पढ़ाना चाहिए, लेकिन और क्या ज़रूरी है कि वो पढ़ करके दिशा जैसी बेटियों को ना जलाया जाए। वहाँ पर हम अभी बहुत निचले पायदान पे हैं सर।
सीमा जी धन्यवाद, आप हमारे स्टूडियो में आई और निर्भया केस से जुड़े सभी पहलुओं से हमारे व्यूअर्स को अवगत कराया। हम उम्मीद करते हैं कि इस बार 20 मार्च को उनके दोषियों को सजा हो जाएगी और आप लोगों का संघर्ष एक मुकाम तक पहुंचेगा। स्टूडियो में आने के लिए एक बार आपका फिर से धन्यवाद।